हाय एवरीवन, आज के इस वीडियो में एक ऐसे प्रोजेक्ट के बारे में बताऊंगा जो रावेत बीआरटी रोड के ऊपर है, मुकाई चौक से वन मिनट के डिस्टेंस पे है और मुंबई पुणे एक्सप्रेस पे टू मिनट के डिस्टेंस पे है और Hinjewadi IT park जो है यहाँ से टेन मिनट के डिस्टेंस पे। वन एकड़ में ये प्रोजेक्ट है। सबसे बेनिफिट यह है कि इसके अंदर जो है महाड़ा के फ्लैट नहीं है और रूफटॉप एमिनिटीज़ भी दिया हुआ है। जैसे रूफटॉप एमिनिटीज़ के बहुत सारे एडवांटेज होते हैं कि जैसे अगर आपको जो है प्राइवेसी मेंटेन करना है या फिर जो आपको वेंटिलेशन, व्यू वगैरह सारा चीज़ आप जो है रूफटॉप एमिनिटीज़ से इंजॉय कर सकते हो। इस प्रोजेक्ट के अंदर जो है आपको कॉन्फ़िगरेशन टू टाइप्स का मिलता है, two B H K and three B H K. Three B H K के जितने भी फ्लैट्स हैं सारे कॉर्नर फ्लैट्स हैं। टू बी एच के में जो यहाँ पे आपको कारपेट मिलता है सेवन हंड्रेड सिक्सटी सेवन और सेवन हंड्रेड एटी सेवन का मिलता है और थ्री बी एच के में जो है थाउजेंड सेवनटीन का कारपेट मिलता है, वन जीरो सेवन का आपको थ्री बी एच के के अंदर कारपेट मिल जाता है। इस प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए, Brochure, Cost Sheet या एग्जैक्ट लोकेशन चाहिए तो स्क्रीन पे दो नंबर है, वहाँ से आप डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हो या डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप का लिंक रखा है, वहाँ से भी आप कांटेक्ट कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे अभी हम सैंपल फ्लैट देख लेते हैं। ये अपना सैंपल फ्लैट है, इसके अंदर आपको जो है वीडियो डोर भी मिल जाएगा और डोर के अंदर जो है डिजिटल लॉक, यहाँ पर एरोपा का आपको डिजिटल लॉक मिलता है और यहाँ पे जो है आपको एक लॉबी मिल जाती है। और ये हाई क्वालिटी का यहाँ पे डोर यूज़ किया गया है जो एट फीट का इसका हाइट रहने वाला है। दूसरा इसके अंदर जो है यहाँ पर रबर जो है यूज़ किया गया है जिससे आपका नॉइज डिटेक्शन होता है। यहाँ पे काफ़ी स्पेशियस यहाँ पे आपको लिविंग एरिया मिलता है। लिविंग एरिया का जो साइज है वो है इलेवन इंटू एटीन का यहाँ पर आपको लिविंग एरिया मिलता है जो काफ़ी स्पेशियस यहाँ पे आप देख सकते हो। और यहाँ पे आपको काफ़ी स्पेशियस जो है आपको डाइनिंग स्पेस मिलता है और ये अपना यहाँ पे आप टीवी यूनिट यहाँ पे जो है डिज़ाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको फुल लेंथ में बालकनी मिल जाती है, बिग साइज की यहाँ पे बालकनी है। आप देख सकते हो कि जो है स्लाइडिंग डोर पूरा लेंथ में यहाँ पे दिया हुआ है जिससे जो है आपका सनलाइट या वेंटिलेशन यहाँ पे ब्लॉक नहीं होने वाला है। और सबसे स्पेशल यहाँ पे आपको मैं बता देता हूँ कि बहुत ही काफ़ी स्पेशियस यहाँ पे आपको जो है बालकनी मिलती है जिसका साइज है 5.0 इंटू फिफ्टीन पॉइंट फोर का यहाँ पे जो आपको बिग साइज की बालकनी मिलती है। और यहाँ पे डाइनिंग स्पेस है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि एल शेप में आपको किचन मिल जाता है, काफ़ी स्पेशियस है। ये जो है किचन का साइज है नाइन पॉइंट ज़ीरो इंटू और ट्वेल्व पॉइंट एट का यहाँ पे जो है आपको किचन एरिया मिलता है एल शेप में। यहाँ पे फ्रिज के लिए आपको स्पेस दिया हुआ है यहाँ पे। और यहाँ पे जो है आपको बिग साइज की विंडो मिलती है और यहाँ पर जो है आपको ड्राई स्पेस दिया हुआ है। तो काफ़ी स्पेशियस यहाँ पे आपको किचन देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे काफ़ी जो है स्पेशियस यहाँ पे आपको बेसिन एरिया मिलता है और ये अपना कॉमन वॉशरूम है। और ये अपना जो है चिल्ड्रन बेडरूम है। आप इस तरीके से जो है आप अपना चिल्ड्रन बेडरूम को जो है डेकोरेट कर सकते हो। यहाँ पे जो है वार्डरोब स्पेस दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे जो है आपको स्टडी टेबल वगैरह इस तरीके से दिया है। क्रॉस वेंटिलेशन के लिए यहाँ पर जो है आपको एक विंडो भी दी हुई है। तो इस तरीके से आप अपना चिल्ड्रन बेडरूम का डिज़ाइन कर सकते हो। और ये अपना जो है गेस्ट बेडरूम है, जिस गेस्ट बेडरूम पे यहाँ पे अटैच आपको वॉशरूम मिल जाता है सबसे पहले। और जो भी यहाँ पे टाइल्स वगैरह यूज़ किया गया है, जैगवार वगैरह का यूज़ किया है, तो यहाँ पे जो भी आपको टाइल्स है या फिटिंग्स है वो सारी चीज़ें एज इट इज़ आपको मिलने वाली है। और ये अपना मास्टर बेड गेस्ट बेडरूम है। गेस्ट बेडरूम का जो साइज़ है वो है 11.0 इंटू थर्टीन का यहाँ पे जो है आपको गेस्ट बेडरूम मिल जाता है। तो काफ़ी स्पेशियस यहाँ पे आपको जो है गेस्ट बेडरूम मिलता है। यहाँ पे आप अपना वार्डरोब यहाँ पे डिज़ाइन कर सकते हो, टीवी यूनिट यहाँ पर है, तो इस तरीके से आप कर सकते हो। यहाँ पे फुल लेंथ में आपको विंडो मिल जाता है, जिससे आपका सनलाइट और वेंटिलेशन ब्लॉक नहीं होता है। तो यहाँ पे जो है फुल लेंथ में आपको विंडो मिल जाती है। और ये अपना मास्टर बेडरूम है। मास्टर बेडरूम का जो साइज है वो 13.6 इंटू टेन का यहाँ पे आपको मास्टर बेडरूम मिलता है विथ अटैच बालकनी के साथ। इसमें भी यहाँ पे विंडो दिया हुआ है फुल लेंथ में, जिससे आपका वेंटिलेशन ब्लॉक नहीं होता है। उसके बाद यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पर एक जो है आपको बालकनी भी मिल जाती है मास्टर बेडरूम से अटैच। ये अपना मास्टर बेडरूम से अटैच यहाँ पे आपको वॉशरूम मिलता है। इसके अंदर आप देख सकते हो कि टाइल्स वगैरह अलग यूज़ किया गया है मास्टर बेडरूम के लिए, तो एज इट इज़ आपको ऐसा ही टाइल्स वगैरह आपके मास्टर बेडरूम में मिल जाएगा। इस प्रोजेक्ट के अंदर जो है आपको लाइफ टाइम ओपन व्यू मिलने वाला है। अगर इस प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए, Brochure, Cost Sheet या एग्जैक्ट लोकेशन चाहिए, तो स्क्रीन पे जो नंबर है वहाँ पे आप डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हो, या डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप का लिंक रखा है, उस लिंक पे भी आप क्लिक करके डायरेक्टली व्हाट्सअप के थ्रू मेरी टीम के साथ जो है चैट कर सकते हो।